Hello everyone, welcome back to my YouTube channel instant medical study. आज हम बात करेंगे लोअर लिम्ब की बोन्स के बारे में, देखेंगे कि कौन सी बोन कहाँ पे प्रेजेंट है और उसकी दूसरी किस बोन के साथ अटैचमेंट है। जैसे आप देख सकते हैं ये हमारे पास लोअर लिम्ब है, ये हिप बोन से लेके हमारे पास फुट की बोन तक है, ठीक है, हिप से लेके फुट तक ये हमारा लोअर लिम्ब है, ये आप देख सकते हैं। तो हम देखते हैं सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, हमारे पास हिप बोन आती है, ठीक है। हमारे हिप पे कौन सी बोन प्रेजेंट होती है, हिप बोन या पेल्विस, ये आप कह सकते हैं। उसी के साथ हमारी फीमर आ जाती है। अब देख रहे हैं आप हमारी हिप बोन की अटैचमेंट किसके साथ है, फीमर बोन के साथ। ये फीमर बोन हमारे लोअर लिम्ब में सबसे बड़ी बोन होती है, ये वाली, ठीक है। इसकी अटैचमेंट हिप बोन के साथ ही। इसी तरह आप ये छोटी बोन देख रहे हैं, ठीक है, जो हाईलाइट हुई हुई है, ये फीमर के एंड पर है और टिबिया के स्टार्ट पर दरमियान में आपको नज़र आ रही है। ये हमारे पास है पटीला। कौन सी बोन है ये हमारे पास, पटीला। ये छोटी सी बोन है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं मिड पर है पटीला बोन, ठीक है, ये आपने देख लिया। उसके बाद अब उससे भी अगर हम नीचे बात करें, पटीला से नीचे और फीमर से नीचे हमारे पास कौन सी बोन है, ये आप देख लेते हैं। ये हमारे पास पटीला है, ये आपको जूम इन करके दिखा रही हूँ, ठीक है। ये अब जो हमारे पास नीचे बोन प्रेजेंट है, फीमर के नीचे जो प्रेजेंट है वो हमारे पास कौन सी है, टिबिया, ठीक है। मीडियली प्रेजेंट है, ये आप देख सकते हैं मीडियली प्रेजेंट है। और लेटरली बात करें तो हमारे पास आ जाती है फिब्यूला। लेटरली फिब्यूला प्रेजेंट है, ये थिन बोन है एज़ कंपेयर टू हमारे पास टिबिया के। टिबिया हमारे पास मीडियली प्रेजेंट है और फिब्यूला लेटरली, ये याद रखिएगा आप लोग। उसके बाद अब हम एंड पे बात कर लेते हैं हमारे पास फुट बोन की। फुट में हमारे पास कौन कौन सी बोन्स हैं, ये हमारे पास आ गया है हमारे पास फुट। सबसे नीचे हम इन्फीरियरली बात करें तो हमारे पास फुट आता है, सुपीरियरली हमारे पास लोअर लिम्ब के हमारे पास पेल्विक बोन आती है, ठीक है। अब सबसे पहले ये वाली हम बोन की बात करेंगे, ये हमारे पास हील बोन होती है और इसे हम कलकेनियस कहते हैं। क्या कहते हैं, कलकेनियस हम इसको कहते हैं। और ये हमारे पास टेलस बोन है। टेलस बोन की अटैचमेंट टिबिया और फिब्यूला के साथ होती है, ये आप देख भी सकते हैं। और कलकेनियस की भी हमारे पास फिब्यूला के साथ अटैचमेंट होती है। इसी तरह हम टेलस के आगे देखें तो हमारे पास आ जाती है नेविकुलर। नेविकुलर हमारे पास बोन आ जाती है, ये मीडियली प्रेजेंट होती है, ये आप देख सकते हैं टेलस के आगे थी नेविकुलर। नेविकुलर से भी आगे आप देखें और मीडियली हमारे पास कौन सी बोन प्रेजेंट है, मीडियल क्यूनिफॉर्म, ठीक है, वो मीडियल क्यूनिफॉर्म थी। उसी के साथ अगर देखें तो हमारे पास इंटरमीडिएट क्यूनिफॉर्म आ जाएगी और उसके बाद हमारे पास लेटरल क्यूनिफॉर्म आ जाएगी।
जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये हमारे पास लेटरल क्यूनिफॉर्म, मीडियल, इंटरमीडिएट और हमारे पास लेटरल क्यूनिफॉर्म आ जाएगी। मीडियल, इंटरमीडिएट और लेटरल क्यूनिफॉर्म, ये हमारे पास तीन पेयर आ जाते हैं। उसके बाद लेटरली बात करें हमारे पास कल्केनियस के आगे क्यूबॉइड बोन आ जाएगी। ये आप देख रहे हैं, ये हमारे पास क्यूबॉइड बोन आ जाएगी।
इसके बाद हमारे पास first metatarsal, second metatarsal, third, fourth और फिफ्थ हमारे पास आगे मेटाटार्सल्स आ जाएंगी। टार्सल्स के बाद मेटाटार्सल्स, फाइव हमारे पास मेटाटार्सल्स होती हैं, जैसे हमारे पास फाइव फिंगर्स होती हैं उसी की मेटाटार्सल हो जाएंगी। उसके बाद अगर हम आगे फेलेंजीज़ की बात करें तो फेलेंजीज़ में हमारे पास थंब में टू फेलेंक्स आते हैं, ठीक है। जो टूवर्ड्स बॉडी होगा वो हमारे पास प्रॉक्सिमल फेलेंक्स, ये वाला जो हाईलाइट हुआ हुआ है, और दूसरा आप जो ये है डिस्टल फेलेंक्स है, ठीक है। ये हमारे पास प्रॉक्सिमल फेलेंक्स और ये हमारे पास आ जाएगा नेक्स्ट डिस्टल फेलेंक्स। थंब में टू फेलेंक्स हैं। उसके बाद सेकंड फेलेंजीज की हम बात करें तो हमारे पास आ जाएगा सबसे पहले प्रॉक्सिमल फेलेंक्स, ठीक है, जो हाईलाइट हुई थी, ये मिड में आई है तो हमारे पास मीडियल फेलेंक्स और हमारे पास ये डिस्टल फेलेंक्स आ जाएगी। इसी तरह थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ हमारे पास फेलेंजीज की भी फेलेंक्स आ जाएंगी, प्रॉक्सिमल, मीडियल और डिस्टल, ठीक है। प्रॉक्सिमल ये हमारे पास हाईलाइट हुई हुई है, फिर मीडियल आ जाएगी फेलेंक्स और फिर हमारे पास डिस्टल, क्योंकि और हमारे पास थंब में कितनी होंगी, दो होंगी हमारे पास फेलेंक्स, प्रॉक्सिमल और डिस्टल, ठीक है। ये हमने हमने बात कर ली सारे लोअर लिम्ब की, ये आपने देख ली है। हमारे पास हिप बोन थी सबसे पहले, उसके बाद हमारे पास पेटीला थी, टिबिया थी, फिब्यूला थी, उसके बाद हमारे पास कल्केनियस, टैलस और हमारे पास नेविकुलर, मीडियल और इंटरमीडिएट और लेटरल क्यूनिफॉर्म थी और फिर क्यूबॉइड थी। ये हम रोटेट करके दिखा रही हूँ अब मैं आपको, ये आपने देख ली है, ये हमारे पास एंटीरियर साइड है और वो पोस्टीरियर थी।
So at the end of this video, don't forget to subscribe my channel and like the video.